Quadratic function और लीनियर फंक्शन में अंतर क्या है? क्वाड्रेटिक से पहले लीनियर हमने पढ़ा y is equal to m x plus c होता है। अब यहाँ पे x की जगह पावर वन की जगह उसका स्क्वायर कर दो तो वो क्वाड्रेटिक आ जाता है। Y is equal to a x square plus b x plus c एक जनरल इक्वेशन है हमारी Quadratic Function की। इसको अभी ज़ीरो नहीं करेंगे, फंक्शन तो ये अब है, x की अलग अलग वैल्यू में रखता जाऊंगा, x is equal to one, हमें टू थ्री फोर, हमें y के अलग अलग वैल्यूज़ मिलेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ग्राफ बना लेंगे। अच्छा, पैराबोला के ग्राफ आते हैं यहाँ पर, और पैराबोला कैसे भी बन सकते हैं। पैराबोला ऐसा भी पैराबोला होता है, ये भी पैराबोला होता है, ये भी पैराबोला होता है, ये भी पैराबोला होता है। लेकिन ये जो एक सिंपल इक्वेशन है, ये सिंपल क्यों है? क्योंकि इसमें सिर्फ x की टर्म में ही स्क्वायर है, y की टर्म में स्क्वायर नहीं है, और y एक तरफ है, बाकी सारे x दूसरी तरफ हम लेके आ गए। बहुत ही सिंपल सा ये ग्राफ बन के आता है यहाँ पर। इस टाइप की इक्वेशंस में, जो कि physics में ऑलमोस्ट सारी इक्वेशन ऐसी होती है, हमारे पास पैराबोला या तो ऊपर की तरफ फेस होगा या फिर नीचे की तरफ फेस होगा, बस इसी तरीके के पैराबोला हमारे पास हो सकते हैं। अब इसमें भी हमारे पास कुछ स्पेशल केस हो सकते हैं, जैसे अगर ये एक फंक्शन है तो क्या इसकी वैल्यू कभी ज़ीरो हो गई या नहीं? तो यहाँ पे देखो इस वाले ग्राफ में इसकी वैल्यू कभी भी ज़ीरो नहीं हो रही है। इस वाले के लिए एग्जैक्टली एक टाइम पे एक एक्स की ऐसी वैल्यू है जब इस फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो होती है, और इस वाले के लिए आप बोलोगे कि यार एक्स की दो वैल्यू हैं, x one and x two, जब उसकी वैल्यू ज़ीरो हो रही है फंक्शन की। तो हम बोल देंगे कि हमारे पास पहले वाले केस में वाई वन के लिए नो रूट्स, वाई टू के लिए हम बोल देंगे यहाँ पर वन रूट है वहाँ पर, वाई थ्री के लिए हम बोल देंगे टू रूट्स। रूट्स यानी कि ऐसी एक्स की वैल्यू जहाँ पर एक्चुअल फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो आ जाए, वो रियल वैल्यूज़ होनी चाहिए। रूट मतलब the real value of x f x is equal to zero. अब इन रूट्स को पता कैसे करें, सारा खेल तो यहीं आता है, वो रूट्स की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए, तो वो भी देख लेते हैं। रूट्स को पता करने के लिए हमें पहले तो y is equal to a x square plus b x plus c, इतना जो हमारा फंक्शन था उसकी वैल्यू हमें कर देनी होगी ज़ीरो, है ना। तो अब ये हमारे पास एक इक्वेशन हो गई, क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये हो गई। अभी तक ये हमारा फंक्शन था। अब इस इक्वेशन के रूट्स निकालने के दो तरीके हो गए। पहले तो आप इसका फैक्टराइजेशन कर दो, है ना। अगर मैं बोलता हूँ कि x1 and x2 पे मुझे दो ज़ीरो वैल्यूज़ मिल रही है, ये है x1, ये है x2, तो क्या मैं लिख सकता हूँ x minus x one, x minus x two is equal to zero. यहाँ पे आप चाहो तो a से मल्टीप्लाई कर दो इधर इस तरीके से। x की जो सबसे बड़ी पावर होगी यहाँ पर आप a से मल्टीप्लाई कर दो, सबसे बड़ी जो पावर होगी ए एक्स स्क्वायर यहाँ पर आ गया, और इन्हीं के कुछ कॉम्बिनेशन से b और c भी आप निकाल सकते हो।
और यहाँ पे हम देखते हैं x की वैल्यू अगर x1 मैं रख दूँ तो ये वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, x की वैल्यू x2 रख दूँ तो ज़ीरो हो जाएगी। तो ये हुआ हमने फैक्टराइजेशन कर दिया, उस तरीके से भी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। या फिर हमारे पास और एक तरीका होता है वो डिस्क्रिमिनेंट वाला। हमारे पास x की वैल्यू आ जाती है उस तरीके से, x is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. ये बहुत जगह आपको यूज़ करना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देखोगे कि इससे हमें x की दो वैल्यू मिलेंगी। अगर एक बार प्लस यूज़ करोगे तो एक वैल्यू आएगी, यहाँ पर आप माइनस यूज़ करोगे तो दूसरी वैल्यू आएगी। अगर हम दोनों वैल्यूज़ को प्लस करें तो x one plus x two वो होता है हमारा माइनस बी अपॉन ए, और एक्स वन एक्स टू को मल्टीप्लाई कर दो तो वो होता है सी अपॉन ए। कभी कभी ये भी डायरेक्टली यूज़ हो जाता है। ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद होना चाहिए अच्छे तरीके से, अभी तक शायद याद भी होगा। तो इसका एक एग्जाम्पल कर लेते हैं हम। हमारे पास है मान लो y is equal to x square plus three x minus four, ये हमारे पास एक फंक्शन है, हमें इसके रूट्स पता करने हैं, तो उसके लिए हमें इसको इक्वेशन बनाना पड़ेगा x square plus three x minus four is equal to zero. Y की वैल्यू कब ज़ीरो होगी कैसे पता करें, इसको फैक्टराइज करते हैं तो x square plus four x minus x minus four is equal to zero. यहाँ से x कॉमन लूँगा तो बचेगा x प्लस फोर, और पीछे वाली दोनों टर्म्स में से माइनस वन कॉमन ले लूँगा मैं तो बचेगा x plus four is equal to zero. अब इन दोनों टर्म्स में से x प्लस फोर कॉमन ले लो आप तो बचता है x प्लस फोर और x minus one is equal to zero. यहाँ पर देख के हमें क्या पता चलता है, अगर x की वैल्यू माइनस फोर रख दी या x की वैल्यू प्लस वन रख दी तो ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाती है। तो हम बोल देंगे roots are minus four and plus one, ये दो हमारे अलग अलग रूट्स आ गए। या फिर इसी को आप पता कर सकते हो इस फॉर्मूले के ज़रिए भी। यहाँ पर माइनस बी की वैल्यू क्या रखोगे आप, बी है थ्री तो माइनस बी हो जाएगा माइनस थ्री, और ये वाला फॉर्मूला लगा देना, आपको रूट्स मिल जाएंगे। देवियों और सज्जनों, अगर quadratic functions का वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ सपोर्ट करो crashup को। इस क्यूआर कोड को स्कैन करो किसी भी यूपीआई ऐप से या फिर crashup एट यूपीआई पे डोनेट करो और सपोर्ट करो, ताकि crashup के ज़रिए हम इस दुनिया को एक ऐसा मीडियम दें जहाँ पर सभी को सभी को world class education absolutely free में मिल पाए। तो प्लीज़ सपोर्ट crashup और वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, कुछ भी कमेंट कर देना, ताकि एटलीस्ट एल्गोरिदम में तो हम ऊपर आ जाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। मिशो।